आखिर हिमाले परवत से कोई भी यात्री उमान क्यों नहीं उड़ता इसके पिछे की क्या वज़ रहा है वीडियों में लाज तक बने रहना हम इसके बारे में आपको बताएंगे हिमाले परवत की जो स्रिंकला है वो हमारे देश में एक खुपसूरती को बढ़ावा देती है ये हमारे लिए गरो की बात है इन्हें देखने की इच्छा सब की होती है लेकिन इस परवत की ऊची चोटियों को पतरनाथ ट्रेडिंग के जरे ही देखा जा सकता है कोई चाहे की हवाई जहाज में चड़कर इन्हें देखे तो समय सा संभाव नहीं है क्योंकि हिमाले परवत की उपर से कोई भी यात्री विमान नहीं उड़ता आज हम इसकी पीछे की कुछ वेग्यानिक वज़ा आपको बताएंगी हिमाले परवत की सिर्णी को जितना पवित्र माना जा है तब पिर हमाले की चोटी में उससे उपर से क्यों नहीं गुजर सकता हिमाले परवत समुद्र तल से बहुत ज्यादा उचाई पर है इसकी चोटी तेविस हजार पीट और उससे भी उची है जो संताप मंडल यानि स्ट्रेटोस्पियर को छोती है यहाँ पर हवा काफी प होती है विमान को आट से 10,000 फिट से निची आने के लिए इतना ही वक्त होता है इमालाए में हो इतने कम वक्त में नीची आना नहीं हो सकता दो उडान को खतरनाक बना देता है हिमालय परवत की उचाही पर मौसम इतनी तेशी से बदलता है कि विमानों को संभलने का महुका नहीं मिल पाता है एर प्रेशर के लिया से भी आतरियों को नुक्सान पहुंसता है और परवती इलाकों में नेविगेशन की सुधा ही प्राप नहीं होती है अगर कोई आपात इस्तिती हो या एर कंट्रोल से चंपर विकड़ जाता है तो इतना ही नहीं इस इलाके में कोई एरपोर्ट भी नहीं है जहां आपात इस्तिती में लेंडिंग हो सके यही वज़ा है कि हमाले परवत की उची चोटियों से को भी कमिर्सियल फ्लाइट ने उड़ान भर सकती है बहले ही उसे इसके बदले लंबा साफर दाय करना क्यों नपड़ सकती है पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके सेर जरूर करें